हेलो एवरीवन, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Electromagnetic Induction में direction of induced emf by Lenz law. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बच्चे काफ़ी स्ट्रगल करते हैं इसमें। डायरेक्शन ऑफ induced emf में कैसे करंट का डायरेक्शन होगा, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, ये काफ़ी हॉट टॉपिक है। और आज जो हम इस वीडियो को बना रहे हैं इस पर बहुत सारे बच्चे का रिक्वेस्ट था कि नहीं, एक डायरेक्शन से रिलेटेड हम लोग बहुत कंफ्यूज रहते हैं, तो इसलिए इस वीडियो को हम ला रहे हैं। और ये बहुत ही डेंजरस होने वाला है, काफ़ी खतरनाक होने वाला है, मतलब पूरा कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर हो जाए कर देंगे आप लोग का। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और लास्ट तक देखने के बाद मेरा ये गारंटी है कि आप लोग को इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आप किसी को पढ़ा सकते हैं, समझा सकते हैं direction of induced emf by Lenz law. तो एक तरह से पूरा मैजिक होने वाला है। तो चलिए हम लोग पहले Lenz's law का डेफिनेशन देखते हैं क्या है। आफ्टर दैट हम लोग बहुत सारा प्रॉब्लम इसमें लाए हैं, सारा टाइप्स का ऑल पॉसिबल प्रॉब्लम लाए हैं, उसका पूरा एक्सप्लेनेशन अभी हम लोग करने वाले हैं। पहले Lenz's law का स्टेटमेंट क्या है? स्टेटमेंट है this law gives us the direction of induced emf. According to this law the direction of induced emf in a circuit is such that it opposes the change in magnetic flux responsible for its production. यही सबसे इंपॉर्टेंट सेंटेंस है इसमें। ये इंपॉर्टेंट क्या है? The direction of induced emf in circuit is such that it opposes the change in magnetic flux responsible for its production. यही कीवर्ड है, यही की सेंटेंस है जिस पर कि हम लोग सारा प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। And then Lenz law is in accordance with the principle of conservation of energy. ये principle of conservation of energy के ऊपर बेस्ड है, इस बात को याद रखना है। लास्ट एग्जांपल उसी पर, इसी सेंटेंस पर हम लोग देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो उससे पहले आप लोगों को कुछ बेसिक बता दे रहे हैं जो कि आप लोग मैग्नेटिज्म में काफ़ी प्रॉब्लम फेस कर रहे होंगे, तो उसको पहले हम बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर कर दे रहे हैं, फिर हम लोग प्रॉब्लम पर चलेंगे तो आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए, सबसे पहले बायोट सावर्ट लॉ का एक छोटा सा बात है जो कि बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। ये छोटा सा बात है लेकिन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट तक देखिए इस वीडियो को अच्छे से, आज के बाद टेंशन ही खत्म हो जाएगा पूरा डायरेक्शन का। तो अगर ये करंट सपोज एक स्ट्रेट वायर है, इधर करंट ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इस साइड और इस साइड मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा? तो उसके जानने के लिए आप लोग एक बात समझिए, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का मतलब। अगर एंटी क्लॉकवाइज होता है, एंटी क्लॉकवाइज मतलब होता है ऊपर की तरफ, एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऊपर की तरफ, और क्लॉकवाइज का मतलब हो जाता है अंदर की तरफ। क्लॉकवाइज मतलब हो जाता है अंदर की तरफ, अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर। तो क्लॉकवाइज अगर होगा तो अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर। ये मैग्नेटिक फील्ड का हम लोग डायरेक्शन का ट्रिक जानेंगे, ये ट्रिक है डायरेक्शन का। अभी जो ये हम बता रहे हैं आप लोग को, इसमें ये दो बात याद रखना है। एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऊपर की तरफ होगा और क्लॉकवाइज मतलब अंदर की तरफ। ये राइट हैंड स्क्रू रूल है। एंटी क्लॉकवाइज अगर आप कोई ढक्कन को, बोतल का ढक्कन एग्जांपल ले लेते हैं, उसको आप एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो वो खुलता है, आपकी तरफ आता है, ऊपर की तरफ आता है। तो ये डॉट मतलब हो गया ऊपर की तरफ, टुवर्ड्स ऑब्जर्वर, और ये क्रॉस मतलब हो गया अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर। तो क्लॉकवाइज जब घूमेंगे तो अंदर की तरफ डायरेक्शन होगा, और जब एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगे तो बाहर की तरफ डायरेक्शन होगा मैग्नेटिक फील्ड का। डायरेक्शन किसके लिए है? मैग्नेटिक फील्ड के लिए डायरेक्शन है। तो कभी-कभी करंट के लिए भी हम लोग डायरेक्शन ऐसा यूज करते हैं, वो क्या है वो सब सब केस आ जाएगा क्वेश्चन में। तो जब एंटी क्लॉकवाइज करंट ऐसे रहेगा तो मैग्नेटिक फील्ड ऊपर की तरफ, और जब क्लॉकवाइज होगा तो अंदर की तरफ, अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर, अंदर की तरफ मतलब अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर, यहाँ पर टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर। तो अब देखिए यहाँ पर ये करंट है, इस डायरेक्ट इस साइड में मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, इस साइड में क्या होगा। तो एक बहुत ही स्पेशल ट्रिक है, कहीं नहीं मिलेगा आप लोग को। ये मेरा खुद का रिसर्च किया हुआ ट्रिक है, आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। देखिए सपोज हम लोग को इधर डायरेक्शन पता करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसे आएंगे, ऐसे ऐसे आएंगे और इधर ऐसे धीरे धीरे हम लोग बाहर आ जाएंगे इससे। तो जो हम लोग का टेंडेंसी हुआ वो कैसा हुआ मोशन का, यहाँ पर क्लॉकवाइज कैसा हुआ, इधर हम लोग आए क्लॉकवाइज आए, तो इस साइड में जो मैग्नेटिक फील्ड होगा कहीं पर भी उसका डायरेक्शन हो जाएगा क्लॉकवाइज, चाहे वो यहाँ पर हो चाहे यहाँ पर हो, कहीं पर भी क्लॉकवाइज। और इस साइड में हम लोग डायरेक्शन अगर हम लोग देखेंगे तो इधर से ऐसे आएंगे, करंट के डायरेक्शन में जाना है और ऐसे ट्रैक से उतर जाना है। तो देखिए एंटी क्लॉकवाइज सेंस हो गया। तो इस एंटी क्लॉकवाइज मतलब क्या होता है, ऊपर की तरफ। अभी देखिए तो इस तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन हो जाएगा वो आउट आउटवर्ड हो जाएगा, कहीं पर भी एनी पॉइंट, किसी पॉइंट पर भी ये हो जाएगा आउटवर्ड। तो यहाँ पर बी आउटवर्ड हो गया, यहाँ पर बी हो गया इनवर्ड। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कहीं फेल नहीं करता है ये कॉन्सेप्ट। ये स्ट्रेट वायर के लिए भी है और भी कोई कर्व शेप वायर के लिए भी ये चलेगा। देन देखिए अब आपको हम बता रहे हैं लूप का। कभी-कभी लूप में आपको करंट दे देगा। अभी हम जस्ट ये डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी आप लोग को बता दे रहे हैं। सपोज करंट लूप में फ्लो कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज, तो लूप पे के अंदर में या सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज मतलब जस्ट बताया अभी, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा बाहर की तरफ, मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइन इधर से आएगा, अंदर से बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे आएगा।
और अगर लूप है और लूप में करंट क्लॉकवाइज है, चाहे वो लूप कोई शेप का हो, स्क्वायर शेप हो, सर्किल हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लॉकवाइज मतलब होता है अंदर की तरफ। जस्ट बताया है, बोतल के ढक्कन को क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो वो टाइट होगा और मतलब अंदर की तरफ गया। तो क्लॉकवाइज करंट मतलब मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड, इनसाइड मतलब मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो इधर की तरफ प्रोड्यूस कर देगा, ये अंदर की तरफ, ये लूप। और आप लोग को एक छोटा सा बात याद रखना है, बार मैग्नेट का कॉन्सेप्ट। ये नॉर्थ, सपोज ये साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है, तो नॉर्थ पोल से फील्ड लाइन निकलता है इस तरह और साउथ पोल में अंदर की तरफ जाता है, इस तरह घुसता है और अंदर में यहाँ पर ये फिर ज्वाइन हो जाता है। तो नॉर्थ पोल से निकलता है, साउथ पोल में इंटर करता है, ये कंटिन्यूस रहेगा और इससे ऐसे मिलेगा। तो यहाँ पर भी इसको हम लोग दिखा सकते हैं, ऐसे मिलेगा। तो नॉर्थ निकलेगा बेसिकली, याद रखिए, साउथ में घुसता है, इतना याद रखना है। और ये बाद में इसे क्लोज लूप बनाएगा ये आगे चल करके, तो हम लोग उतना भी नहीं देखना है, बस यहाँ पर डायरेक्शन देखिए कैसा होता है नॉर्थ और साउथ के पास। तो अब हम लोग चलते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन पर। तो देखिए एप्लीकेशन ऑफ लेंज लॉ में पहला क्वेश्चन आप लोग को दिखा रहे हैं। When a north pole of bar magnet, देखिए एक नॉर्थ साउथ पोल है और नॉर्थ पोल को हम लोग मूव करा रहे हैं एक लूप की तरफ, तो इस लूप में करंट का डायरेक्शन क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा, एंटी क्लॉकवाइज होगा, इसको हम लोग एक्सप्लेन कर रहे हैं। यहाँ पर दे दिया है एंटी क्लॉकवाइज, तो ऑलरेडी डायरेक्शन है, कैसे हुआ इसको एक्सप्लेन कर दे रहे हैं और ट्रिक भी बताएंगे। तो देखिए जैसे यहाँ पर नॉर्थ इस तरफ गया तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू लेंज लॉ ये अपोज करेगा। ये क्या करेगा, इधर मैग्नेटिक फ्लक्स को नॉर्थ पोल से निकलता है, इसको ये अपोज करेगा। अपोज करेगा तो ये क्या करेगा, बाहर की तरफ एक मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट करेगा और बाहर की तरफ मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट करने के लिए करंट का डायरेक्शन क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज। तो इसीलिए यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज करंट दिखाया गया है। और ट्रिक क्या है देखिए, जब नॉर्थ इधर जाएगा तो आप ऐसे एन बना लीजिएगा और एन में दो एरो इधर से आगे निकाल देना है और इधर, तो ये एरो का डायरेक्शन क्या है, एरो का डायरेक्शन हो गया एंटी क्लॉकवाइज। तो इसलिए हम लोग बोल सकते हैं कि करंट जो हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज। ये ट्रिक हुआ। और लॉजिक क्या हुआ कि इधर फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है तो उसको डिक्रीज करने के लिए इधर फ्लक्स देगा ये लूप फ्लक्स, इसको इधर फ्लक्स लाने के लिए इसमें करंट एंटी क्लॉकवाइज फ्लो करेगा, तभी तो अब बाहर की तरफ ये फ्लक्स आएगा और इस फ्लक्स को अपोज करेगा जो नॉर्थ पोल से निकलने वाला फ्लक्स उसकी तरफ जा रहा है। तो ये एक केस था। दूसरा केस देखिए, अगर हम लोग सपोज ये नॉर्थ साउथ पोल से इसको हम लोग दूर ले जा रहे हैं तो अगेन इसको अपोज करेगा, एनी हाउ इसको अपोज करना है। तो नॉर्थ पोल से क्या होता है कि यहाँ पर फ्लक्स निकलता है और उसको हम लोग नॉर्थ पोल को दूर ले जा रहे हैं। तो अब यहाँ पर ये फ्लक्स इसके थ्रू क्या होगा, ये जो नॉर्थ पोल का फ्लक्स कम होगा, तो कम होगा इसको, तो इसको फिर प्रॉब्लम है इस लूप को, तो उसको वो सपोर्ट करेगा। सपोर्ट करने के लिए जो अंदर की तरफ फ्लक्स इसका था नॉर्थ पोल का, उसको ये सपोर्ट कर देगा। सपोर्ट कर देगा मतलब अंदर की तरफ यहाँ पर फ्लक्स प्रोड्यूस करेगा ये। अब अंदर की तरफ फ्लक्स मतलब फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए करंट का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, क्लॉकवाइज हो जाएगा। जस्ट अभी हम लोग लॉजिक देख चुके हैं। अब देखिए ये था हम लोग का लॉजिक। अब ट्रिक देखिए, नॉर्थ दूर जा रहा है तो उसको रोकने के लिए साउथ बनेगा, तो साउथ हम लोग एकदम साउथ में एस से बना दिए और उसमें ऐसे हम लोग एरो दिखा दिए। तो यहाँ पर एरो का टेंडेंसी क्या है देखिए, एरो का डायरेक्शन क्या है, क्लॉकवाइज है। तो इस लूप में करंट जो होगा वो हो जाएगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो ये था इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन। जस्ट एक सेकेंड, थोड़ा सा ये, अ, हैंग हो रहा है, हम लोग जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो सही है, तो इसमें शॉर्ट, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है। अब देखिए क्वेश्चन है, when a current carrying coil is moved towards a stationary coil, the direction of current induced in the stationary coil is as shown in figure. अब देखिए फिर वही लॉजिक, इसमें करंट का डायरेक्शन ये स्टेशनरी है, इसमें कोई emf का सोर्स नहीं, इसमें emf का सोर्स है। बैटरी करंट इधर देगा, इधर करंट देगा, तो ये क्या हो गया, करंट इसमें है कैसा, इसमें करंट है क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज मतलब इधर साउथ पोल बना, तभी तो क्लॉकवाइज करंट है। क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है, साउथ पोल होता है। लास्ट एग्जांपल अभी जस्ट लोग देखे, क्लॉकवाइज मतलब साउथ पोल यहाँ पर बनेगा। तो अब हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि ये साउथ है। अब साउथ इधर जा रहा है तो अगेन अपोज करेगा, एनी चेंज को अपोज करता है। तो इस लूप में भी साउथ पोल का टेंडेंसी डेवलप होगा। साउथ पोल मतलब ऐसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन, तो इसलिए करंट जो हो गया इस लूप में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो गया। तो ये आप लोग को क्लियर हो गया होगा। अब देखिए इसका दूसरा एग्जाम्पल दे रहे हैं। अब सपोज सेम फिगर है, अब इसको हम लोग दूर ले जा रहे हैं, तो यहाँ पर क्लॉकवाइज करंट है इस लूप में, देखिए क्लॉकवाइज करंट है, मतलब साउथ पोल है इस लूप के अंदर। अब इसको हम लोग दूर ले जा रहे हैं तो फिर इसको प्रॉब्लम है, अपोज करेगा इस यहाँ पर साउथ पोल को, साउथ पोल को अपोज करेगा मतलब रोकेगा। तो साउथ पोल को रोकने के लिए नॉर्थ पोल को पैदा लेना पड़ेगा। नॉर्थ पोल पैदा लेगा तो यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा करंट का डायरेक्शन इसमें। तो ये करंट का डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज हो गया। तो आप लोगों को डायरेक्शन दिख रहा है जैसे ये लिया है, कैसे लिया इसका लॉजिक आप लोग को बता दिए अभी। देन नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं।
When two coils A and B are arranged as shown in figure, then on pressing key current in A increases in clockwise direction. अब देखिए करंट, सपोज ये की को हम लोग प्रेस कर दिए, एक ऐसा कंडीशन है, इसको हम लोग क्लॉक को की को प्रेस कर दिए और अगर ये करंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इंक्रीजिंग है, इंक्रीज करेगा, तो इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, स्ट्रांग होगा। क्लॉकवाइज मतलब अंदर की तरफ, अंदर की तरफ स्ट्रांग होगा, यहाँ पर भी अंदर की तरफ स्ट्रांग होगा, ये बाहर वाला लूप के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड है अंदर की तरफ होगा। अब उसको ये जो अंदर वाला लूप है अपोज करेगा, क्योंकि लेंज लॉ वही बोलता है कि कॉज को अपोज करेगा। तो अब ये क्या करेगा, बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड नीचे वाला लूप जो है वो प्रोड्यूस करेगा। तो बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड मतलब डॉट, बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए एंटी क्लॉकवाइज करंट इसमें इंड्यूस हो जाएगा, सिंपल सा बात है। तो ये हम लोग का हो गया करंट का डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज। अब देखिए हाउएवर व्हेन की रिलीज, जब की को रिलीज किया जाएगा तो करंट डिक्रीज करेगा, करंट इसमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसा डायरेक्शन में डिक्रीज करेगा। तो यहाँ पर ये जो बी है मैग्नेटिक फील्ड, ये अंदर की तरफ है बट डिक्रीजिंग है, तो उसको अब क्या करेगा, ये वाला लूप सपोर्ट कर देगा उसको, इस केस में क्या करेगा, सपोर्ट कर देगा। और अंदर की तरफ डिक्रीजिंग को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर अंदर की तरफ ये इन, और एक फील्ड डेवलप कर देगा। कब, जब वो करंट, जब यहाँ से हम लोग की को हटाएँगे इसमें, तो करंट यहाँ पर क्या हुआ, डिक्रीजिंग हो गया। तो अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीजिंग है, उसको अंदर वाला लूप सपोर्ट करेगा, मतलब अंदर की तरफ वो एक करंट यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। तो करंट का डायरेक्शन इस केस में हो जाएगा देन क्लॉकवाइज, इसको सपोर्ट करने के लिए। तो ये आप लोग को पूरा क्लियर हो गया होगा आई होप। देन नेक्स्ट हम लोग का एग्जाम्पल जस्ट देखिए, यहाँ पर है when current in straight conductor A B is increased, ये भी करंट इंक्रीज कर रहा है, induced current in the loop will be in clockwise direction as shown in figure. If current in A B is decreasing, the induced current in the loop will be anti-clockwise direction. तो देखिए कैसे होता है। तो देखिए यहाँ पर पहले आप लोग को जो बता चुके हैं अभी, यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसका टेंडेंसी क्या है, ऐसे हम लोग जाएँगे डायरेक्शन के लिए तो एंटी क्लॉकवाइज है। एंटी क्लॉकवाइज मतलब मैग्नेटिक फील्ड अभी है इस रीजन में पूरा ऊपर ए बी वायर के ऊपर में एंटी क्लॉकवाइज मतलब बाहर की तरफ है मैग्नेटिक फील्ड। अब अगर यहाँ पर करंट को हम लोग इंक्रीज करेंगे तो ये मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज करेगा बाहर की तरफ, बाहर की तरफ इंक्रीज करेगा तो इस रीजन में भी बाहर की तरफ इंक्रीज किया। अब ये लूप को प्रॉब्लम है कि बाहर की तरफ इंक्रीज क्यों किया, तो अब ये क्या करेगा, इसको दबाएगा, इसको डिक्रीज करेगा। तो डिक्रीज करने के लिए इसमें एक करंट इंड्यूस हो जाएगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन, जो डायरेक्शन दिखाया गया है। तो अब इसका खुद का करंट क्या करेगा, एक मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर अंदर की तरफ दबाने के लिए, इसको कम करने के लिए प्रोड्यूस कर देगा। तो ये हम लोग का था जब करंट इसमें इंक्रीजिंग है, करंट का वैल्यू, करंट का डायरेक्शन यही है बट मैग्नीट्यूड इंक्रीजिंग है तब। अब अगर ये मैग्नीट्यूड डिक्रीजिंग होगा तो ये फील्ड जो है, ये फील्ड भी डिक्रीजिंग होगा क्योंकि करंट का प्रोपोर्शनल होता है मैग्नेटिक फील्ड। अगर ये बाहर की तरफ फील्ड जो है वो डिक्रीजिंग हो गया तो फिर क्या होगा, अब यहाँ पर क्या होगा, लूप उसको इंक्रीज करेगा। तो बाहर की तरफ ये जो बी है ये डिक्रीजिंग है, उसको ये लूप अब सपोर्ट करेगा, इंक्रीज करेगा, कॉज को अपोज करता है। तो अब इस केस में यहाँ पर लूप क्या करने वाला है, इस केस में लूप क्या करेगा कि बाहर की तरफ सपोर्ट करेगा, मतलब बाहर की तरफ खुद ये एक और मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करेगा। तो उसका डायरेक्शन क्या होगा करंट का, तो बाहर की तरफ करंट मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए यहाँ पर करंट हो जाएगा इस केस में एंटी क्लॉकवाइज, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आप लोग को आई होप क्लियर हो गया होगा। द नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है, देखिए ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी गया है। A bar magnet is moved in the direction as indicated by arrow between coils P Q and C D. Predict the direction of induced current in each coil. अब देखिए यहाँ पर बहुत आसान चीज़ है, ये नॉर्थ पोल इधर साउथ पोल इधर है, तो अब यहाँ पर जो है इसके तरफ मूव कर रहा है तो इसको प्रॉब्लम है, अपोज करेगा, अपोज करेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये साउथ को कौन अपोज करेगा, साउथ अपोज करेगा। साउथ मतलब ऐसे, साउथ मतलब हो गया ऐसे, तो क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज मतलब करंट हो जाएगा यहाँ पर सी टू डी इस डायरेक्शन में। और यहाँ पर नॉर्थ को कौन रोकेगा, साउथ रोकेगा, तो क्योंकि नॉर्थ इधर जा रहा है तो इसको फिर प्रॉब्लम है, अपोज करेगा तो यहाँ पर अट्रैक्ट करेगा। यहाँ पर रिपल्सन हो रहा था, साउथ इधर मूव कर रहा था तो इसको अपोज करने के लिए साउथ डेवलप हुआ। अब नॉर्थ यहाँ से दूर जा रहा है तो नॉर्थ को रोकने के लिए यहाँ पर फिर से क्या होगा, साउथ का पोल की तरह यहाँ पर इंड्यूस करेगा ये लूप। तो अगेन यहाँ पर जो करंट का डायरेक्शन हो जाएगा, साउथ मतलब क्लॉकवाइज, सो पी से क्यू, तो करंट का डायरेक्शन क्या हो गया, पी से क्यू। ऑलवेज कॉज को अपोज करता है, ये साउथ को साउथ अपोज किया, नॉर्थ जा रहा था दूर तो उसको अपोज करने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए साउथ बनेगा, और साउथ यहाँ पर जा रहा था उसको अपोज करने के लिए साउथ बनेगा यहाँ पर। तो सिंपल सा बात है, यहाँ पर रिपल्सन, यहाँ पर अट्रैक्शन, नॉर्थ को अट्रैक्ट साउथ करेगा और साउथ को साउथ रिपेल करेगा, क्योंकि कॉज को अपोज करना है एनी हाउ। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिगर, ये पॉपुलर है। Figure shows a current carrying solenoid moving towards conducting loop. Find the direction of current induced in the loop. अब देखिए सोलेनॉइड है जो इधर जा रहा है, सोलेनॉइड मतलब मैग्नेटिक फील्ड इधर बढ़ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड अगर इधर बढ़ेगा यहाँ पर तो इसको अब ये लूप को प्रॉब्लम है, ये लूप क्या करेगा, इस डायरेक्शन में ये अपना मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा। अब ये डायरेक्शन जो हो गया, ये डायरेक्शन क्या हो गया, इस डायरेक्शन में यहाँ पर मतलब, अ, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ यहाँ पर हो गया। और हम लोग ऑब्जर्वर यहाँ से देखते हैं, इसको ऑब्जर्व करते हैं, तो इधर मतलब इस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में क्या हो गया, अंदर की तरफ यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड ये लूप प्रोड्यूस करेगा। तो अंदर की तरफ कब करेगा, जब यहाँ पर डायरेक्शन हो जाएगा, यहाँ पर इस लूप पे, हाँ इस लूप पे यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ पर ये अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। तो अंदर की तरफ करने के लिए इसको इस डायरेक्शन में करंट, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ पर करंट फ्लो करेगा। इस लूप में करंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो किया तो यहाँ पर बाहर के मतलब अंदर की तरफ यहाँ पर इस ऑब्जर्वर को दिखेगा कि मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हुआ है इस लूप में। सोलेनॉइड जा रहा था, मतलब नॉर्थ पोल इधर जा रहा था, नॉर्थ पोल मतलब इसके थ्रू फ्लक्स बढ़ रहा था, उसको कम करने के लिए इधर की तरफ फ्लक्स आएगा। इधर की तरफ फ्लक्स आने के लिए लूप में करंट को कैसे जाना पड़ेगा, इस डायरेक्शन में, और ये डायरेक्शन क्या हो गया, क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो गया। तो इस तरफ ये वाले जो सोलेनॉइड का मैग्नेटिक फील्ड है उसको कम करेगा ये। लेंज लॉ वही बोलता है कि कॉज को अपोज करना है एनी how. तो ये था हम लोग का इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the electric current flowing in a wire in the direction from B to A, B से ए जा रहा है, is decreasing, find out the direction of induced current in the metallic loop kept above the wire as shown. तो इसमें क्या होगा, डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट। अब ए बी से ए में जा रहा है बट वो क्या है, डिक्रीजिंग है। तो पहले हम लोग डायरेक्शन पता कर लेते हैं मैग्नेटिक फील्ड का। तो ऐसे जाना है, ट्रैक से उधर जाना है, तो ये क्या हो गया, क्लॉकवाइज हो गया। मतलब इस इंटायर रीजन में, इंटायर रीजन में लूप से बाहर, लूप के अंदर किसी भी जगह पर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है और वो डिक्रीजिंग है क्योंकि करंट यहाँ पर डिक्रीजिंग है इसमें। अब अंदर की तरफ डिक्रीजिंग फील्ड है तो उसको अपोज करेगा ये लूप। अपोज करेगा मतलब डिक्रीजिंग को अपोज कैसे कर सकता है, उसको इंक्रीज कर देगा। तो उसको इंक्रीज करने के लिए यहाँ पर अंदर की तरफ फील्ड प्रोड्यूस करेगा ये। अंदर की तरफ फील्ड कब प्रोड्यूस होगा, जब करंट हो जाएगा इसमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन। इसका आंसर हो जाएगा direction of induced current in the loop, metallic loop will be clockwise, ये डायरेक्शन जो हम दिखाए हैं इंड्यूस करंट। और अगर वही इंक्रीजिंग बोल देता तो उल्टा हो जाता, तो यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज करंट हो जाता। तो आई होप सबको पूरा क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a wire of irregular shape turning into a circular shape in a magnetic field which is directed into the paper, the direction of induced current is then. अब देखिए क्या है कि पहले इस शेप में है, इरेगुलर शेप में, और मैग्नेटिक फील्ड में इसको प्लेस किए तो ये सर्कुलर शेप ले लिया। तो सर्कुलर शेप ले लिया तो इसका क्या हो गया, एरिया बढ़ गया। अभी एरिया कम है, अभी जो इनिशियली जो इरेगुलर शेप में था एरिया कम था, बाद में इसका एरिया बढ़ गया। बाद में इसका एरिया बढ़ गया तो इससे मैग्नेटिक फील्ड भी क्या हो गया, मैग्नेटिक फ्लक्स ज़्यादा हो गया। तो उसको कम करने के लिए अब क्या होगा, ज़्यादा हो गया मतलब अंदर की तरफ ज़्यादा हो गया, अंदर की तरफ ज़्यादा हो गया तो अब ये सर्कुलर शेप जब ले लिया है तो उसको कम करेगा, तो अंदर की तरफ ज़्यादा है उसको कम करने के लिए बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड, ये जो लूप है सर्कुलर शेप जो ले लिया है वो बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करेगा। बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करेगा मतलब यहाँ पर ये डायरेक्शन में इंड्यूस करेगा, उसके लिए करंट को जाना पड़ेगा anti clockwise direction. Anti clockwise direction का मतलब क्या हो गया, A D C B, A D C B A, मतलब ये ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर डिक्रीज करने के लिए करंट एंटी क्लॉकवाइज इंड्यूस होगा तो उसके कारण यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड आएगा, जो कि पहले जो इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड है इस रीजन में ये वाला उसको डिक्रीज कर देगा आउटवर्ड मैग्नेटिक फील्ड। तो यहाँ पर करंट का डायरेक्शन हो जाएगा इसमें एंटी क्लॉकवाइज। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेम क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन है, लैंग्वेज थोड़ा सा ये डायग्राम चेंज हो गया है। ऐसे रेगुलर शेप में था, फिर सर्कुलर शेप में गया, अंदर की तरफ मैग्नेटिक अभी एरिया कम है, अब ये सर्किल का शेप ले लेगा तो एरिया ज़्यादा हो जाएगा, तो फ्लक्स बढ़ गया पूरा इंटर एरिया से। तो उसको कम करने के लिए अब जो सर्कुलर शेप का एरिया बना है उसमें बाहर की तरफ क्या होगा, फ्लक्स मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगा, और बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड को डेवलप करवाने के लिए करंट को एंटी क्लॉकवाइज फ्लो करवाना पड़ेगा, फ्लो करना पड़ेगा इस लूप में। तो predict direction of current induce in the wire वो हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज। नेक्स्ट देखिए ये क्वेश्चन है, predict the direction of induced current in metal ring 1 and 2 when current I in the wire is steadily increasing. अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको डायरेक्शन पता करना पड़ेगा। तो ये जाएंगे ऐसे, मतलब कैसे टेंडेंसी हुआ यहाँ पर anti clockwise, sorry clockwise, मतलब इधर मैग्नेटिक फील्ड डाउनवर्ड है, हम लोग ऐसे जाएंगे इधर आएंगे, कैसे घूमे एंटी क्लॉकवाइज, मतलब इधर मैग्नेटिक फील्ड है बाहर की तरफ। अब ये करंट I जो है वो है इंक्रीजिंग, सॉरी डिक्रीजिंग है स्टीडीली। अब आई डिक्रीजिंग है तो मैग्नेटिक फील्ड बी जो यहाँ पर इंड्यूस हुआ है इधर और इधर, वो डिक्रीजिंग है। तो इधर जो मैग्नेटिक फील्ड अब इस रीजन में, सारा रीजन में क्या है, ऊपर की तरफ अंदर की तरफ है डिक्रीजिंग, और यहाँ पर बाहर की तरफ डिक्रीजिंग, क्योंकि करंट डिक्रीजिंग है इस वायर में, तो नीचे मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीजिंग होगा, ऊपर वाला भी मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीजिंग होगा। ऊपर वाला मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ डिक्रीजिंग है, नीचे वाला मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ डिक्रीजिंग है। अब देखिए अंदर की तरफ डिक्रीजिंग है तो उसको ये अपोज करेगा, तो अंदर की तरफ इंक्रीजिंग बनाएगा। अंदर की तरफ इंक्रीजिंग कब बनाएगा, जब यहाँ पर करंट हो जाएगा क्लॉकवाइज। तो अब ये लूप भी इस फील्ड को सपोर्ट कर देगा अंदर की तरफ, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग कर देगा इसको, क्योंकि वो कम हो रहा था, कमजोर हो रहा था, तो उसको मजबूत कर दिया। वही काम है, कमजोर को मजबूत करता है, मजबूत को कमजोर करता है, यही तो है लेंज लॉ। अब यहाँ पर देखिए ये बाहर की तरफ कमजोर हो रहा है तो बाहर की तरफ मजबूत करेगा ये, तो मजबूत करने के लिए बाहर की तरफ ये यहाँ पर ये फील्ड प्रोड्यूस करेगा। ये वाला लूप बाहर की तरफ फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए करंट को होना पड़ेगा यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज। तो ऊपर वाले में करंट हो गया क्लॉकवाइज, नीचे वाले में हो गया एंटी क्लॉकवाइज। किस केस में, डिक्रीजिंग करंट के केस में। और अगर ये करंट इंक्रीजिंग हो जाएगा तो ये सारा चीज़ रिवर्स हो जाएगा, यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज और यहाँ पर क्लॉकवाइज हो जाएगा। आई होप सबको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट है, two bar magnets are quickly move towards a metallic loop connected across a capacitor C as shown in figure. Predict the polarity of the capacitor. तो देखिए नॉर्थ है, ये साउथ है, नॉर्थ साउथ में अट्रैक्शन होता है। जैसे जैसे ये क्लोज जाएगा तो इसके थ्रू, लूप के थ्रू इंटेंसिटी बढ़ेगा मैग्नेटिक फील्ड का, लूप के थ्रू मैग्नेटिक फील्ड का इंटेंसिटी बढ़ेगा, मतलब नॉर्थ से साउथ होता है मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है। तो इसको अपोज करने के लिए अब ये लूप क्या करेगा, इस उल्टा डायरेक्शन में, मतलब इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करेगा। तो उसके लिए करंट का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, तो देखिए यही था हम लोग का। तो अभी यहाँ पर क्या हो जाएगा, अंदर की तरफ यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होगा, उसके लिए करंट को जाना पड़ेगा ऐसे। करंट यहाँ पर क्या हो जाएगा, एंटी, अगर ऑब्जर्वर हम लोग इधर लेते हैं इस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में क्या होगा, यहाँ पर से एंटी क्लॉकवाइज, मतलब अंदर की तरफ ये वाला लूप जो है मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करेगा। अंदर की तरफ इंड्यूस करने के लिए करंट को यहाँ पर क्लॉकवाइज होना पड़ेगा। करंट यहाँ पर ऐसे आया क्लॉकवाइज, तो अब क्लॉकवाइज करंट होगा, मतलब ये जो अपर वाला प्लेट है ये प्लेट पॉजिटिव हो जाएगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज एक्यूमुलेट हुआ, और ये निगेटिव हो जाएगा, यहाँ पर निगेटिव चार्ज एक्यूमुलेट होगा, यहाँ से करंट निकल रहा है। तो करंट यहाँ पर इस प्लेट की तरफ जा रहा है तो ये पॉजिटिव हो गया, और इस प्लेट से करंट निकल रहा है, यहाँ पर ये निगेटिव हो गया कैपेसिटर का। तो upper plate positive and lower plate जो कैपेसिटर का हो जाएगा वो निगेटिव हो जाएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, The closed loop PQRS of wire is moved into a uniform magnetic field at right angle to the plane of the paper as shown in figure. Predict the direction of induced current in the loop. तो देखिए इसको हम लोग ये मैग्नेटिक फील्ड में ले जा रहे हैं, इसका एरिया भी चेंज नहीं कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड भी कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। तो यहाँ पर इसके थ्रू फ्लक्स चेंज हो ही नहीं रहा है, फ्लक्स चेंज हो रहा है तो यहाँ पर कोई emf इंड्यूस नहीं होगा, क्योंकि जब चेंज होता है उसी को अपोज करता है लूप में, इसीलिए करंट इंड्यूस होता है। अब यहाँ पर कुछ नहीं चेंज हो रहा है, ना तो फ्लक्स ना तो एरिया, तो इसीलिए सॉरी ना तो मैग्नेटिक फील्ड ना तो एरिया, तो यहाँ पर इसमें कोई भी emf इंड्यूस नहीं होगा। तो predict the direction of induce current, no induce current, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे no induced current. Next question है, बोला in the given figure a bar magnet is quickly move towards a conducting loop having a capacitor, predict the polarity of the plate A and B of the capacitor. तो अगेन देखिए नॉर्थ पोल इधर जा रहा है, तो अब इसके थ्रू फ्लक्स स्ट्रांग हो रहा है नॉर्थ पोल का, तो अब ये प्रॉब्लम है लूप को, लूप क्या करेगा, अंदर की तरफ यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करेगा। अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करने के लिए अगर इधर ऑब्जर्वर ले लेंगे, ऑब्जर्वर को आप इधर भी ले सकते हैं, सेम आंसर आएगा, तो अब इसको लेकर के टेंशन नहीं लेना है। तो ये ऑब्जर्वर क्या देखा गया कि अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड जाना चाहिए, अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड जाना चाहिए, मतलब यहाँ पर क्या होगा, इस ऑब्जर्वर को दिखेगा क्लॉकवाइज करंट, क्लॉकवाइज करंट मतलब प्लेट ए पर के तरफ करंट जा रहा है, बी से करंट बाहर आ रहा है, तो ए प्लेट पॉजिटिव हो गया और बी प्लेट हो गया निगेटिव। तो इसका आंसर हो जाएगा upper plate positive A and B plate is negative. ये था इसका एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन देखिए, A bar magnet is freely falling along the axis of a circular loop as shown in figure. State whether its acceleration A is equal to greater than or less than acceleration due to gravity g. तो बहुत ही आसान चीज़ है। देखिए यहाँ पर नॉर्थ साउथ पोल एक्सिस के अलॉन्ग जब फॉल करेगा तो नॉर्थ पोल से क्या होता है, फ्लक्स निकलता है, तो जैसे जैसे इसके नज़दीक आएगा तो इंटेंसिटी बढ़ेगा इस लूप में। अब इस लूप में इंटेंसिटी अगर बढ़ेगा तो इसमें एक करंट इंड्यूस होगा जो कि मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा बाहर के डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। तो बाहर के डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए अगर हम लोग ऑब्जर्वर को ऊपर ले जाते हैं, कहीं भी ऑब्जर्वर नीचे भी देख सकते हैं हम लोग, तो अगर ऑब्जर्वर सपोज नीचे में है, ऑब्जर्वर क्या देखेगा, इधर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करना है, तो ऑब्जर्वर को यहाँ पर क्लॉकवाइज करंट यहाँ पर दिखेगा, क्लॉकवाइज करंट इस ऑब्जर्वर को दिखेगा जो नीचे में ऑब्जर्वर है, तो क्लॉकवाइज करंट दिखेगा मतलब रिटार्डेशन करेगा। यानी यहाँ पर ऐसे हम लोग बोल सकते हैं ये साउथ और नॉर्थ पोल आ रहा है, ये लूप अब जो बनेगा वो उसका बिहेवियर हो जाएगा ऊपर में अपोज करने के लिए नॉर्थ पोल, नीचे में साउथ पोल। तो यहाँ पर नॉर्थ नॉर्थ में रिपल्सन हो गया, ये जो फ्री फॉल हो रहा था एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी मतलब ये जो ए, अगर यहाँ पर कोई अपोज नहीं करता तो ए इक्वल टू जी होता है, बट यहाँ पर अपोज कर दिया तो एक्स रिटार्डेशन हो जाएगा, तो जो उसका फ्रीली फॉलिंग टेंडेंसी है वो नहीं रहेगा, तो एक्सेलरेशन जो हो जाएगा वो जी से कम हो जाएगा, ए लेस देन जी हो जाएगा। ग्रेटर देन इक्वल टू और लेस देन पूछ रहा था, greater than equal to state whether the acceleration is equal to greater than और less than acceleration due to gravity, तो ए लेस देन जी हो जाएगा क्योंकि ये अपोज करेगा, यहाँ पर नॉर्थ साउथ यहाँ पर डेवलप हो जाएगा इस लूप के लिए। अब ऊपर के डायरेक्शन में फील्ड कब आता है, नॉर्थ पोल से आता है, है ना, और यहाँ पर साउथ में इंटर करता है, तो ए लेस देन जी इसका करेक्ट आंसर है। तो आई होप इसमें हम सब टाइप का क्वेश्चन कवर किए हैं, अगर और कुछ छूट गया होगा तो वो जल्दी ही आगे वाले वीडियो में उसको हम यहाँ पर अप टू डेट कर देंगे। तो इसको बार बार रिवाइज कीजिए और कैसा लगा कमेंट करके बताइए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप लोगों को कुछ लिंक मिल जाएगा जहाँ पर बहुत सारा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस किया गया है। तो देखते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।